जय हिंद, Future Of India और आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है हिमांशु कुमार और आप देख रहे हैं इस वीडियो में KBC global limited कंपनी के बारे में। अर्थात इस वीडियो में हम लोग KBC global limited कंपनी के बारे में बात करेंगे, जानेंगे कि एक्चुअली में इस कंपनी में चल क्या रहा है, क्योंकि बहुत से लोगों का इस कंपनी के बारे में वीडियो बनाने को लेकर सवाल था कि इसके ऊपर वीडियो बनाकर लाइए, वीडियो बनाइए और बताइए कि वैसे देखेंगे शुरू में तो काफ़ी इस कंपनी में निवेशकों को लॉस हो गया है, तो उस लॉस की भरपाई कब तक हो सकती है और उस लॉस को क्या रिकवर किया जा सकता है या नहीं, इसी मुद्दे पर एकदम तफसील से बात होगी। हालांकि एक बात का जवाब मैं आपको अभी तुरंत दे देता हूं कि देखिए, इस कंपनी में यदि ऊपरी लेवल पर बाई करके आप फंसे हुए हैं तो आपके लॉस की भरपाई इस स्टॉक में संभव है, हो सकती है। उसके लिए क्या करना होगा मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। उसके पहले आप यह जान लीजिए कि अभी KBC global limited कंपनी में आप देख सकते हैं इसका शेयर प्राइस तकरीबन चल रहा है चार रुपये के आसपास और आज के दिन तकरीबन इसमें चार परसेंट के आसपास अच्छी खासी तेजी देखने को भी मिली है। वहीं पर यदि देखेंगे तो पिछले छः माह में स्टॉक तकरीबन अठारह परसेंट के आसपास चढ़ा है। एक माह में देख लीजिए पंद्रह सोलह परसेंट और एक सप्ताह में भी लगभग पंद्रह परसेंट की तेज़ी देखने को मिली है। कहने का मतलब है कि एक माह में जितना तेज़ी देखने को मिली है उतना एक सप्ताह में उतना तेज़ी देखने को मिल रहा है। और जैसे मैंने कहा कि एक दिन में देखेंगे तो चार चार परसेंट पाँच पाँच परसेंट की तेज़ी एक एक दिन में देखने को मिल रही है। इसका मतलब ये हुआ कि KBC global limited कंपनी में आपको जो लॉस हुआ है उसकी भरपाई संभव है। कैसे संभव है मैं आपको बता रहा हूँ, आप विश्वास नहीं करेंगे लेकिन ऐसा संभव है। देखिए, सबसे पहले आप ये जानिए कि जो KBC global limited कंपनी है ये देखेंगे तो रियल एस्टेट के सेक्टर में काम करती है। रियल एस्टेट यानी कि वैसे तो रियल एस्टेट में बहुत सारा काम आता है, लेकिन बेसिकली इसका कंस्ट्रक्शन का काम है। कंस्ट्रक्शन करने का मतलब है कि ये कंपनी बड़े बड़े भवन का निर्माण करती है और उसको बनाने और बेचने का काम करती है। तो रियल एस्टेट के बिजनेस में इन्वेस्टमेंट भी ज़्यादा लगता है, लेकिन इसमें कमाई भी ज़्यादा होता है। कंपनी का आप देखेंगे तो जो मार्केट कैप है तकरीबन अढ़ाई सौ करोड़ के आसपास है, यानी कि एक छोटी सी कंपनी है लेकिन काम काफ़ी बड़े करती है। और इस छोटी सी कंपनी का शेयर प्राइस काफ़ी कम है, जिसे मैंने बताया चार रुपये के आसपास चल रहा है। अब आप यहाँ पर देखेंगे, जैसे आपको ये चार्ट दिख रहा है कि यहाँ से प्राइस कंटिन्यू डाउन गया है। अब आप बताइए कि जो लोग यहाँ पर बाई किए होंगे, जो लोग यहाँ पर बाई किए होंगे और अभी तक अपने पोर्टफोलियो में इस कंपनी के स्टॉक को संभाल कर रखे होंगे तो उनको तो नुकसान ही हो रहा होगा। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि जो लोग यहाँ पर मान लीजिए बाई किए होंगे, यहाँ पर बाई कहीं पर भी बाई किए होंगे और यहाँ तक यदि होल्ड किए होंगे तो क्या वो लोग कुछ और दिन होल्ड नहीं कर सकते हैं? देखिए, होल्ड करना हमेशा गलत नहीं होता है। यदि अभी तक आपने इस कंपनी के स्टॉक को होल्ड किया है तो मैं ये कह रहा हूँ कि अभी कुछ दिन और होल्ड कीजिए, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि अब इस स्टॉक में अच्छी खासी तेज़ी आने लगी है। जैसे देख सकते हैं एक एक दिन में चार चार परसेंट की तेज़ी देखने को मिल रही है। इसलिए यहाँ पर अब जब आप चार्ट में देखेंगे तो इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है आप देख सकते हैं अब धीरे धीरे उठने लगा है, यानी उठने लगा है यानी कि शेयर प्राइस अब ऊपर जाने लगा है। अभी तक क्या हो रहा था कि इस कंपनी का शेयर प्राइस देखेंगे तो यहाँ से डाउन आया और उसके बाद क्या हुआ, सपाट चलने लगा, लेकिन अभी फिर शेयर प्राइस ऊपर की तरफ जाने लगा है।
चार्ट बोलता है, आपने यह कहावत सुनी होगी, चार्ट बोलता है, तो वही ये चार्ट ये बताने की कोशिश कर रहा है कि अब इस कंपनी के शेयर प्राइस में तेज़ी आने की संभावना है और तेज़ी आती हुई दिख भी रही है। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि आपके पास यदि इस कंपनी का स्टॉक है तो होल्ड कीजिए। यहाँ पर प्राइस भी चार रुपये के आसपास आ गया है। इसका जो अगला जो रजिस्टेंस लेवल आएगा वो निकल कर सामने आ रहा है यहाँ पर। इसके बाद रजिस्टेंस लेवल है यहाँ पर, फिर यहाँ पर, कम से कम यहाँ तक तो आएगा बारह रुपये के आसपास तो पक्का आते हुए आपको दिख सकता है बहुत जल्द। अब ये डिपेंड करता है अलग अलग फैक्टर पर कि जैसे ग्लोबल सिनेरियो कैसे रहते हैं, हमारा ओवरऑल भारत का मार्केट कैसा करता है, थोड़े लंबी अवधि की बात कर रहे हैं, और इस कंपनी का फंडामेंटल कैसे रहता है। देखिए ग्लोबल सिनेरियो का तो पता नहीं, लेकिन इस कंपनी के फंडामेंटल पर जब हम नज़र डालते हैं तो आपको मैं बताऊं कि अभी देखेंगे तो इस कंपनी का जो रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है और जो आर ओ ई है दोनों पॉजिटिव में है। कंपनी का बुक वैल्यू पॉजिटिव में तकरीबन ढाई रुपये के आसपास है और शेयर प्राइस अपने बुक वैल्यू से ऊपर है, ये काफ़ी अच्छी बात है। अभी क्वार्टर थ्री के नतीजे नहीं आए हैं, सिर्फ क्वार्टर टू, क्वार्टर टू तक का रिजल्ट आया है, जिसमें आप देखेंगे नतीजे थोड़ा सा पिछले क्वार्टर में कमज़ोर आए थे, लेकिन इससे सिर्फ एक क्वार्टर से डिपेंड नहीं करता है। इस बार के क्वार्टर के नतीजे यदि पिछले क्वार्टर के मुकाबले और कमज़ोर आते हैं तब कहेंगे कि इसके फंडामेंटल कमज़ोर होगा हो रहा है। लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता कि इस बार का जो क्वार्टर थ्री का नंबर आने वाला है, क्वार्टर थ्री का नंबर भी क्वार्टर टू के मुकाबले कमज़ोर होगा। मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि कंपनी के क्वार्टर थ्री के नंबर क्वार्टर टू के मुकाबले बेहतर होंगे, और जब क्वार्टर बेहतर होंगे इसका मतलब क्या हुआ, कंपनी का सेल्स बढ़ेगा, और सेल्स बढ़ेगा तो कंपनी का प्रॉफिट भी बढ़ते हुए दिखेगा। प्रॉफिट देखिए थोड़ा सा कम हुआ, सिर्फ एक लाख के आसपास कम हुआ था, लेकिन इस बार जब कंपनी का प्रॉफिट सेल्स बढ़ेगा तो कंपनी का प्रॉफिट भी बढ़ते हुए दिखेगा। प्रॉफिट बढ़ेगा तो जब आप देखेंगे कंपनी के पास जो कर्जा है, कर्जा तकरीबन 103 करोड़ के आसपास है, कर्जा में कमी आएगी। जब कर्जा में कमी आएगी तो उसके बाद कंपनी का शेयर प्राइस ऊपर की तरफ भागेगा, फिर आपके लॉसेज रिकवर होते जाएंगे। आपको लिए जो सजेशन रहेगा वही होल्ड करने का, होल्ड कीजिए। होल्ड नहीं कर सकते हैं तो मैं आपसे कहूँगा आपकी अपनी मर्जी, निकलना चाहते हैं तो बेशक निकल जाइए, लेकिन मेरा सुझाव जानना चाहेंगे तो आपको थोड़े समय तक और होल्ड करना चाहिए, क्योंकि शेयर प्राइस में तेज़ी दिखने लगी है, आपके जो लॉसेज हैं उसके रिकवर होने के पूरे चांसेज हैं। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के बारे में जो बातें मैंने आपको बताई आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे। मन में कोई भी कन्फ्यूजन या सवाल है तो हम, हमसे comment में जरूर पूछिए। यदि आप मुझसे जुड़कर बातें करना चाहते हैं तो आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।